आर्टिपीशल इन द शेंश सिर्फ यह है कि वह जो नैच्रल प्रोसेस से मिलना चाहिए था वह नहीं मिल पा रहा उसको बाहर मिला जारہ है। इसके अलावा और आड़िपीशल कुछ भी नियुसे नीच्रल है। करना उसके वालित का है अंडा उसी बीवी का है रहम उसी बीवी का है में जाकर लगता है बर्त ऊसकी नाच्रल होती है हाँ कभी काँ अर्ली बर्त के वज़े से उसको इंक्यूबेटर भगरयsche में रखा जाता। वह एक अलग चीज है कितना अर्ली बर्त होगी तो कि इसलाम के खिलाफ नहीं संझते है। iv dopo ilड सांम को इसलाम कंपोरता ह। और हर वा चीज जो Quran & Sueなんか के मथा चो कभूर्बवोरता है। उसको मुबा समझता है, जाइज समझता है और मुबा के अलावा ओलाद के मामले में अगर कुछ थोड़ा बहुत प्रोसेस करके अगर ओलाद वजुद में आ जाती है तो ये बहुत बड़ी नहीमत है इसलाम इसकी भी याद देता है और ये नए तरीफों के वज़े से माशालला कहीं लोग जो लावलत थे, बे उलाद थे, बांज थे अल्लाद नहीं नए तरीफों के वज़े से उनको अलाद जिसी नहमत से नमाजा है अगर तो वो जेनरेशन कुछ खराब नहीं वो अपनी नसल है, वो सारे चीज़े उनकी नहीं चला है सिर्फ वो प्रोसेस मीटिंग का वो दो चीज़ों का जो शुरुआत खातना वो थोड़ा सा बाहर किया जा रहा है और वो बहुत कम वक्पे का होता है इंशालला मैं जब डिसकस करूँगा तो इंशालला उसमें ओ लेंगे एक सवाल है भाई की तरह अब भी हमारे इस काम में ताउन करें अपनी ज़कात और सदकात के जरीए डोनेशन डीटिल हासिल करने के लिए डोनेट अस पर क्लिक करें अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो इससे शेर करें और सभाब की हगदार बने रोजाना हमारे नए वीडियो पाने के लिए यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल ऐकन दबाएं हमसे दीगर सोशल मीडिया पर जुड़ने के लिए वीडियो में दिये गए आइडिस को सर्च करें जजा कर ला